हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। हालत देखो मौसम की कैसी हो रही है, मतलब 9 डिग्री टेम्प, अब 11 बज चुके हैं और 9 डिग्री टेम्परेचर हो रहा है, आप अंदाज़ा लगाओ। और अपनी हालत तो वैसे ज़ुकाम में डाउन है, उसे रखते हैं एक साइड। आज बात किसके बारे में करने वाले हैं, जो sbi का fastag सिस्टम है, मतलब जो fastag वो रन कर रहे हैं उसके बारे में, उसके fraud के बारे में। आप खुद बिलीव नहीं करोगे, मैं दूसरों की सुनी सुनाई नहीं बता रहा, जो खुद मेरे साथ हुआ है और अब तक झेला है उसके बारे में बता रहा हूँ। बहुत पहले से मन उब चुका था, सोच रहा था कि इसके बारे में बनाऊँ या नहीं, लेकिन क्यों नहीं भाई, ये रिश्तेदारी थोड़ी है मेरी इनसे। अगर कुछ गलत हुआ है, कुछ हो रहा है तो बिल्कुल बताऊँगा। इससे आप लोग भी बहुत आराम से पतली गली से निकल जाएँ और आपको ये तकलीफ़ ना हो, प्रॉब्लम ना हो जो मैंने फेस करी है। स्टार्टिंग हुई थी जब मैंने कार ली थी, मतलब अपनी ट्राइबर जो है वो ली थी। तो अब देखो डीलरशिप का ही टाई अप रहता है जो भी कंपनीज़ हैं उनके साथ आपस में, कि किस बैंक के साथ किस सिस्टम के साथ उन्होंने कर रखा टाई अप, वो अलग चीज़ है, वो उसी का ही हमें पकड़ा देते हैं। अब जहाँ से मैंने लिया था हल्द्वानी से, वहाँ उनका सिस्टम होगा, सब सेटिंग वेटिंग होगी sbi वालों के साथ, तो उन्होंने उन्हें दे दिया और <laughs> इन्होंने हमें चिपका दिया, लगा के दे दिया। सबसे पहली चीज़ जैसे ही fastag, क्योंकि मैं उससे पहले से यूज़ कर रहा था, उससे पहले जो गाड़ी थी उन पर भी मैंने लगा रखे थे, तो मुझे कोई अब तक कोई दिक्कत नहीं आई थी। मैं उससे पहले पेटीएम का यूज़ कर रहा था। कुछ लोगों को आती हैं दिक्कतें, और मुझे भी आई थी पेटीएम में, लेकिन सबसे सही चीज़ है उसमें कि कहीं भी डबल कट जाए, कुछ भी प्रॉब्लम आए, क्वेरी हम ऐप के विदिन ही रेज़ कर सकते हैं और उसके साथ साथ हमारा जो सॉल्यूशन है वो भी उसी में ही हमको मिल जाता है 2 से 3 दिन में। मैं उसमें कई बारी नंबर चेंज हुआ और भी डिटेल चेंज हुई, अपडेट करना, वो सब कुछ कर चुका हूँ, वो बहुत ईजिली हो जाता है। अब भी मैं पेटीएम यूज़ कर रहा हूँ। और अभी हम बात कर रहे हैं किसकी, sbi की। वहाँ से उन्होंने दिया, मैंने लगा दिया। अब जब आई बात उसको रिफ़िल करने की, तो सबसे पहले चीज़ आप देखिए, रिफ़िल करने के लिए हमें अलग से ऐप नहीं है, वो जो भी उनका सिस्टम है वो ऐप नहीं है। ऐप की तरह आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा, लेकिन वो एक रिडायरेक्ट करने के लिए लिंक होता है, खुलता वेब ब्राउज़र के थ्रू ही है वो, कोई प्रॉपर ऐप नहीं है उसकी। अब एक वेब एड्रेस है, वहाँ वो आपको खुल जाएगा, आपको उसमें लॉगिन करना है, ठीक। लॉगिन आपने कर दिया। अब उसमें आपको जो पेमेंट ऐड करनी होगी उसमें आप किसी और तरीके से नहीं कर सकते, या तो आप इंटरनेट बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग हर कोई यूज़ नहीं करता। जैसे हम credit card debit card use करते ही हैं, यूपीआई हर कोई यूज़ कर रहा है, लेकिन इंटरनेट बैंकिंग नहीं, उसमें या तो इंटरनेट बैंकिंग नहीं तो जो सिस्टम होता है, <clears throat> अभी आवाज़ सही से नहीं आ रही, ज़ुकाम हो रहा है, जो सिस्टम मतलब हम कार्ड में नंबर वंबर डाल के वो सब कुछ करते हैं, एंट्री करते हैं, उस तरह से हम कर सकते हैं। ओटीपी आएगा, उस तरह से ऐड होगा वो। अब आप खुद सोचिए कितना ज़्यादा हेक्टिक रहता है, पूरी कार्ड की डिटेल डालो, कार्ड सेव नहीं होता उसमें, ये चीज़ ध्यान रखो, ठीक। <laughs> कार्ड सेव नहीं होगा, हर बार पूरी की पूरी आपको डिटेल डालनी पड़ेगी और फिर उसके बाद वो चलेगा। अब सबसे बड़ी दिक्कत आती है, कभी-कभी वो उनका सिस्टम चलता ही नहीं है, पेमेंट आपकी कट जाएगी, आपको कभी भी डालने हैं पैसे, उसमें रिफ़िल करना है, आपको जाना है अर्जेंट, आपने रिफ़िल करा, पैसे नहीं डलेंगे उसमें।
टाइम आउट आ जाएगा और आपको रिफ्लेक्ट नहीं होगा। कई बार ही कट जाते हैं और रिफ्लेक्ट होते ही नहीं। अब उसके बाद जब इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो बंदा क्या करता है, कंप्लेंट रेज करता है, ये तो करता है। अब ये तो चलो छोड़ो, कंप्लेंट रेज वाला जी सेक्शन जो है उस पर मैं बाद में आता हूँ। उसके बाद <clears throat> जैसे मैंने पैसे वैसे डाले उसमें मैंने यूज़ करा करीब दो महीने बाद ही। और सबसे पहली चीज़ मैं बताऊँ, सारे पेपर वगैरह मैंने दिए थे तभी मेरे को इशू हुआ, मतलब जो उनकी के वाई सी होती है वो के वाई सी तभी डन हो गई थी। मैंने आधार कार्ड अपना फ़ोटो और पैन कार्ड जो भी मांगा उन्होंने वो मैंने दे दिया था अपना, वो सब कुछ डन हो गया, मेरे को इशू हो गया। दो महीने बाद मैं मेरे अकाउंट में पैसे हैं उसमें वॉलेट में, मैं गया और ब्लैक लिस्ट दिखाने लगा। मैं भाई भिड़ गया वहाँ पर, क्योंकि ये सिस्टम हो गया था, वहाँ मेरे को डबल लगने थे फिर पैसे। अब मैं उनसे लड़ रहा हूँ क्योंकि मेरे में देखो पैसे हैं और वो कह रहे हैं कि भाई आपका ब्लैक लिस्ट दिखा रहा है। तो मैं तो ऑब्वियस सी बात है, मैं उनकी क्यों मानूंगा, मैं तो अपना देखूंगा। और उसमें कुछ स्टेटस नहीं दिखाता कि भाई आपका ब्लैक लिस्ट है क्या है, कुछ नहीं दिखाएगा, आपका एक्टिव दिखाएगा, वॉलेट में पैसे दिखाएगा, ठीक। अब वहाँ मैंने जैसे तैसे लड़ाई झगड़ा किया, आधा घंटा मेरा ख़राब हुआ वहाँ। और उसके बाद मैं सिंगल वे के पैसे कैश देकर निकला वहाँ से। फिर मैंने जब हेल्पलाइन पे कॉल किया, हेल्पलाइन वालों ने बताया सर आपका तो ब्लैक लिस्ट हुआ पड़ा है। मैंने कहा सर क्यों हुआ हुआ है? तो उन्होंने कहा आपकी के वाई सी कंप्लीट नहीं है। मैंने <laughs> यही कहा, मैंने कहा भाई के वाई सी का कोई मेरे पास ना इंटीमेशन आया, के वाई सी डन हो गई थी दो महीने पहले तभी था। कि सर नहीं वो दो महीने नहीं तीन महीने हो चुके। मैंने हाँ जो भी है तीन महीने। तो उन्होंने ये बोला सर ये आप वो पहले मिनिमम के वाई सी थी, अब आपको फुल के वाई सी करवानी है। मैंने ये क्या सिस्टम है, किसी तरह का कोई ना मैसेज ना इन्फॉर्मेशन कुछ नहीं है कि आपकी इस डेट को ख़त्म होने वाली है, कुछ कुछ भी नहीं। उन्होंने मुझसे कहा सर आप यही अपने डॉक्यूमेंट जो है ये मेल कर दो। अब उनका देखो सबसे बढ़िया सिस्टम क्या चलता है, हम कॉल करेंगे तो कोई थर्ड पार्टी कॉल सेंटर वाले बिठा रखे उन्होंने, उनको दस पाँच लाइनें दे रखी हैं और जो भी आप उनसे पूछोगे ना वो सीधा कहेंगे सर इसके रिगार्डिंग आप मेल कर दो, जो कहो सर इसके रिगार्डिंग मेल कर दो। और आपने कहा मैंने भाई दस दिन पहले मेल करा था, पंद्रह दिन पहले मेल करा था, तो कह रहे मेल वाला हमारे पास एक्शन कुछ नहीं है ना, हम उसको एक्सेस कर सकते हैं, अगर आपके पास रिप्लाई नहीं आया तो थोड़ा और वेट कर लो। आप दो महीने बाद भी करोगे वो कहेगा अच्छा नहीं आया चलो दोबारा कर दो। उनका ये सिस्टम रहता है। वहाँ के वाई सी नहीं हुई मेरी, मतलब वो दिखा दिया ब्लैक लिस्ट। मैंने अपने यहाँ से पेपर वगैरह भेजे, पंद्रह दिन मेरे को लगे, नहीं हुआ। फिर मैंने भाई यहाँ से नोडल ऑफिसर उनका नंबर निकलवाए कहाँ कहाँ से, वहाँ शोरूम में जाके वहाँ उनको मैंने पर्सनली उनकी मेल आईडी पे जो नोडल ऑफिसर थे उनकी मेल आईडी पे भेजा, तब जाके मेरा। और मेरे को ये भी नहीं आया कि आपका चालू हो गया है, मैं चेक कैसे करूँगा, फिर से मुझे लेकर जाना पड़ेगा वहाँ पर, गाड़ी लेकर जाऊँ रिस्क लेकर, ठीक, क्योंकि वो तो बता नहीं रहे, गाड़ी लेकर जाऊँगा तब जाके पता लगेगा, या फ़ोन कर करके पूछता रहूँ मैं जी हुआ नहीं हुआ, हुआ नहीं हुआ, ये चीज़ वो हो गया। फिर उसके बाद ठीक, अब हो गए थे तीन महीने बाद ये मैंने फिर करा लिया। अब जब नौ महीने हो गए थे मेरे को, नौ महीने हो गए, फिर उसके बाद फिर से यही भसड़, सीधा वहाँ जाके भाई ब्लैक लिस्ट। अब मैंने पूछा भाई अब क्यों, जब फ़ोन करके फिर पूछा तो उन्होंने कहा सर हर छः महीने में आपको जो के वाई सी है वो करवानी पड़ेगी।
अब कहीं से सेंस बन रहा है इस बात का, लेकिन SBI वालों को पूरा सेंस लग रहा था। मतलब आप सिस्टम देखो, हर छः महीने में आपको केवाईसी करवानी है। केवाईसी करवाने के लिए आपको सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो मेल करने हैं उनको, ठीक? और मेल का कोई रिवर्ट नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा। मेरे को करीब मैंने लास्ट ईयर मतलब 2019 में 2019 में नाइन्थ ऑफ़ सितंबर को मैंने गाड़ी ली थी। तब से अब तक मैं उन्हें, मेरे पास रिकॉर्ड पड़ा है थर्टी फाइव मेल कर चुका हूँ थर्टी फाइव मेल। आज तक एक का भी रिप्लाई नहीं है। आप बिलीव करो, यानी कोई रिप्लाई नहीं आएगा। और ये तो है नहीं मैं एक के बाद एक एक के बाद एक करता चला गया, ऐसा नहीं है। जब भी मैंने एक मेल करा, उसके बाद मैंने उनसे पूछा कि भाई उस मेल का मेरे पास रिप्लाई क्यों नहीं आया, तो उन्होंने कहा अच्छा नहीं आया, चलो कोई बात नहीं, आप ऐसा करो एक और कर दो। पंद्रह दिन रुक गए, क्या सर अभी रुक जाओ, सब, क्या रुको ज़रा, सब्र करो, वो वाला सिस्टम उनका चलता रहेगा। और फिर जब मेरे नौ महीने हो गए, मतलब अब मुझे गाड़ी ओन करे हुए बारह और दो चौदह चौदह महीने हो चुके थे। आप सोचो मैंने कितना टाइम उनकी के वाई सी में ही निकाला है, और नौ महीने के बाद अब तक मेरी के वाई सी डन नहीं हुई। अब मैंने कहा भैया बहुत थक गया मैं, मैं बिल्कुल अक गया था इस चीज़ से। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं इसे बंद करवा देता हूँ। अब भाई बंद करवाने का सिस्टम सुनो, बंद करने के लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फिर से, हमें फिर से वही प्रोसेस करना पड़ेगा कि हमें मेल डालनी पड़ेगी बंद करने के लिए। अब आप ये चीज़ देखो, आप जैसे जो भी fastag यूज़ करते हैं, अगर मैं दिसंबर महीना, ये दिसंबर महीना चल रहा है, मैंने इसमें अपना आना जाना करा, अब इसमें कैशबैक आता है कुछ, आना जाना करा और वो कैशबैक आ रहा है तीन तीन महीने चार चार महीने बाद, ठीक। अब अगर मैंने आज की तारीख में, आज की तारीख में उन्हें अप्लाई करा कि मुझे fastag बंद करना है, तो उनका एक नियम है, रूल है कि जिस दिन, जिस दिन आपकी सुनवाई होगी, मतलब मैंने कॉल तो कर दिया उन्हें, लेकिन वो जिस दिन मेरा लक्की ड्रॉ में नंबर आएगा मेरे प्रोसेस का, दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद, बीस दिन बाद, एक महीने बाद, उस दिन मेरा वही, वही बैलेंस होना चाहिए सेम जो इस दिन है जब मैंने कॉल करी है, जब मैंने अप्लाई करा है। मतलब अब अगर एक महीने बाद भी मेरा नंबर आ रहा है जो चेक करने के लिए उनके लेवल पर, उस टाइम भी यही होना चाहिए। मतलब मेरे हाथ में तो कुछ था नहीं। तीन महीने पहले जो मैंने अपनी गाड़ी यूज़ करी थी उसका आ गया कैशबैक तीस रुपये या पैंतीस रुपये कैशबैक आया और वो ऑटोमेटिकली चेंज हो गया। मैंने गाड़ी यूज़ नहीं करी इसी उससे कि यार ये चेंज ना हो जाए और वो, वो ना कर दे, कैंसिल ना कर दे। आया पीछे से जो हमारा वो कैशबैक था, यहाँ बैलेंस चेंज हुआ, उन्होंने कह दिया सर ये रिजेक्ट हो गया डेढ़ महीने बाद। अब मुझे फिर से करना था, मैंने फिर से करा, फिर से वही हुआ, एक महीने बाद ही यही हुआ कि फिर से कैशबैक आ गया। अब आप खुद सोचो, अब मैंने कितने टाइम तक गाड़ी यूज़ नहीं करी, सीधा उसे छुटा के फेंक नहीं सकता कि कभी भी कुछ भी अगर मांग मांगने लगे वो, या ये कहने लगे कि गाड़ी पे लगा हुआ फ़ोटो दिखा दो, मांगते हैं, एक बार मांगा है कि गाड़ी पे लगा हुआ पहले फ़ोटो भी दिखाओ, वो कुछ नहीं।
अब जब दो बार ये हो गया, मैंने अब मान लिया, मैंने कहा भाई इसे छुटा के फेंकता हूँ मैं एक तरफ, मैंने उसी गाड़ी पे दूसरा इशू कराया अपना पेटीएम का। अब मुझे यह था अब मैं पैसे कैसे लूँ। तीसरी बार में करीब साढ़े तीन महीने बाद थैंक गॉड मेरा वो सक्सेसफुल हो गया, जो मैंने अप्लाई करा था वो सक्सेसफुल हो गया। मेरे से सारे मेरे जो, जो मेरा बैंक अकाउंट है वो और कैंसिल चेक, बताओ इतनी चीज़ें, कैंसिल चेक मांगा, एक, जो मेरी पासबुक है उसकी फ़ोटो मांगी, पैन कार्ड मांगा, फ़ोटो, तमाम जितने पेपर हो सकते हैं वो मांग लिए, इतने तो आईटीआर भरने में नहीं लगते, वो सारे मेरे से पेपर मांगे, मैंने अपलोड करे और उधर से आ गया कि आपका ये इनएक्टिव हो गया। अब मैं लॉगिन करता हूँ तो सब ब्लैंक आ जाता है और इनएक्टिव आता है वो, और मेल आ गया मेरे को, मैसेज भी आ गया कि ये अब आपके तीन दिन के अंदर अंदर आपके अकाउंट में आया। मैंने कहा चलो भाई शुक्र है, ये बात बता रहा हूँ मैं दो महीने पहले की। मैंने कहा चलो शुक्र है कि अब मेरे पैसे आ जाएंगे। और पैसे जो बने थे मेरे आठ सौ अड़तीस, मैंने एट, एट थर्टी एट के अराउंड बने थे जो पैसे मेरे को आने थे वापस मेरे वॉलेट के। अब आपको समझो वो पैसे मेरे बारह तेरह दिन हो गए नहीं आए। मैंने कॉल किया, मैंने कॉल किया, मैंने कहा जी ऐसा ऐसा है मेरे पैसे नहीं आए। तो उन्होंने फिर से वही सर मेल कर दो, मैंने मेल कर दिया। उसके पंद्रह दिन बीत गए, मैंने कहा जी पैसे नहीं आए, एक महीना होने वाला है मेरे को, पैसे नहीं आए मेरे। तो उन्होंने कहा सर ऐसा करो मेल कर दो फिर से। मैंने कहा मेल वेल मैं नहीं करने वाला, आप चेक करो क्या सिस्टम है। तो वो कहते हैं सर आपका तो ये एक्टिव दिखा रहा है। अब मैं उनसे कह रहा मैं एक्टिव दिखा रहा है, मैं कॉल पे रहते हुए मैंने फिर से लॉगिन करा, मेरे में दिखा रहा है इनएक्टिव। अब आप सिस्टम समझो, वो कह रहे हैं एक्टिव दिखा रहा है। अब आप मान नहीं सकते, बिलीव नहीं कर सकते। अब मैं उन्हें कॉल कर रहा हूँ, वो कह रहे हैं सर आपका एक्टिव पड़ा हुआ है और कॉल के अलावा कोई सिस्टम नहीं है, या तो ऑनलाइन अब कुछ भी अप्लाई करने के लिए जो पोर्टल है मेरा वो इनएक्टिव दिखा रहा है, मेरी तरफ से इनएक्टिव हो चुका है, उनकी तरफ से एक्टिव है। अब वो कह रहे हैं सर आपको दोबारा से अप्लाई करना पड़ेगा, आपको किसने कह दिया कि ये जो है सिस्टम बंद हो गया है, ये आपका बंद हो गया है। अब खोपड़ी आप सोचो किस लेवल पे चली जाएगी कि जो मेरे एट थर्टी एट थे वो घुस चुके हैं और अब कितना मैं लगूंगा, उन्हें गालियां दे दी, उन्हें सब कुछ कर दिया और उनकी एक टोन रहेगी सर असुविधा के लिए क्षमा है, आप फलाना फलाना पे मेल कर दो। जो भी कहोगे, जिसके पास भी है भाई, टाइम से अपना जो बैलेंस है उसे एग्जॉस्ट करो और जो भी आपका वो होगा ना, ये मत सोचना कि अपना रिफ़ंड ले लूँ जो सिक्योरिटी मनी है और वो है। किसी ऐसे टोल पे जाओ जो आपका मिनिमम सौ रुपये रहता है बैलेंस, एक तो सिक्योरिटी मनी हो डेढ़ सौ या दो सौ रुपये, और जो मिनिमम बैलेंस रहता है उसे भी साले को एग्जॉस्ट कर दो और उसके बाद उसे फाड़ के फेंक दो एक तरफ। इस चक्कर में मत रहना कि उसके पैसे ले लूँ, नहीं तो जो हाल मेरा हुआ है वो हाल होगा। हम्म, पिछले साल सितंबर और फिर दिसंबर में वो पहली बार हुआ, फिर जून, जून से इस साल जून से और अब तक छः महीने हो चुके हैं, मेरे को पैसे नहीं मिले अब तक। मैंने यूज़ कितना करा आप खुद सोचो।
तो जिसके पास भी हो, जो भी SBI यूज़ कर रहा हो, हैप्पीली यूज़ कर रहे हैं, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन टाइम से निकल लो, क्योंकि जिस दिन प्रॉब्लम हुई, जिस दिन कुछ हुआ, उस दिन आपको निकलने के लिए जगह नहीं बचेगी <laughs> कि कैसे कैसे हम निकले। मेरे एट थर्टी एट रुपये फंसे हैं वहाँ, और मैं जानता हूँ क्या हाल कर रहे हैं वो लोग। कोई भी सुनवाई नहीं है। आप बैंक में चले जाओ तो वो कहेंगे कि हमारा ये सिस्टम अलग है और जो टोल वाला सिस्टम है वो अलग है। इनके कस्टमर सर्विस सेंटर बना रखे हैं इन्होंने जगह जगह, वो नंबर देंगे आपको आपकी सिटी का, मेरे को दिया कि आप वहाँ जाके मैनुअली करवा सकते हो। उसके पास गए, वो कह रहा है हमें कुछ नहीं पता बता, वो सीधा ये बोल देंगे कि हमें कोई मतलब नहीं है इन चीज़ों से, नया इशू करवाना है तो हम कर देंगे, बाकी हमें नहीं पता। अब मैंने कहा चल भाई नया करोगे तो कह रहे पहले ये वाला जो है आपका ये बंद होगा, फिर आपका नया हो पाएगा। आप मोनोपोली देखो, बंदे को ऐसे फंसा देंगे कि आप कहीं के नहीं रहोगे। तो इसीलिए पेटीएम वाला किसी को प्रॉब्लम आती है, मेरे को आई, मैं बहुत अच्छे से सारी चीज़ें हो जाती हैं, अब तक यूज़ कर रहा हूँ। एक वॉलेट रहता है, तीन तीन चार चार, मैं प्रमोट नहीं कर रहा यार, मैं प्रमोट नहीं कर रहा कुछ भी, जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो मैं बता रहा हूँ। तीन चार आपके, अगर मेरी चाहे दो गाड़ियाँ हैं तो मैं एक ही वॉलेट से यूज़ कर लेता हूँ अच्छे से, तुरंत के तुरंत यूपीआई से पैसे ऐड हो जाते हैं। तो बस ये था, ये था इतना बड़ा fraud, और कितनों के पैसे भाई घुस जाते हैं अकाउंट में, जो मिनिमम बैलेंस के थ्रू ये ले लेते हैं वो भी अलग है। ऐसे ही है यार, ऐसे ही नहीं गालियाँ देते लोग। अब मेरे साथ हुआ, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ, और अगर आपको ये चीज़ थोड़ी बहुत लगी हो, आपके साथ भी हुआ हो, तो प्लीज़ लाइक करना वीडियो को, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ अगर आप चाहते हो कि वो भी भाई बच जाएं और वो यूज़ कर रहे हैं इसे, और सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। जय हिंद।